नमस्कार 27 अगस्त 2009 के अमेरिका LIVE में आपका स्वागत है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। मुंबई में हुए आतंकवादी हमलों के मामले में हाफिज सईद और अबू हमजा पर इंटरपोल का रेड कॉर्नर नोटिस जारी। पाकिस्तान इस पर क्या कार्रवाई कर सकता है, जानेंगे विशेषज्ञ से। अफगानिस्तान में चुनाव के कुछ और परिणाम घोषित। कारजाई ने अपनी बढ़त मजबूत की और अमेरिकी सीनेटर और पूर्व राष्ट्रपति जॉन केनेडी के भाई टेड केनेडी के निधन पर राष्ट्रपति ओबामा की श्रद्धांजलि। वॉइस ऑफ अमेरिका का मैं हूं अंशुमान आपटे। अब खबरें विस्तार से। अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी इंटरपोल ने मुंबई हमलों के अभियुक्त हफीज मोहम्मद सईद और अबू हमजा के खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया है। हाफिज सईद प्रतिबंधित जमात उद दावा का प्रमुख है तो हमजा पर मुंबई हमलों में शामिल आतंकवादियों को प्रशिक्षण देने का आरोप है। तो इस रेड कॉर्नर नोटिस के बाद अब पाकिस्तान द्वारा क्या उन पर कार्रवाई होगी, आइए जानने के लिए बात करते हैं वीओए की उर्दू सेवा के कार्यकारी संपादक कोकब फशोरी से। कोकब, स्वागत है स्टूडियो में। तो इस नोटिस को पाकिस्तान किस तरह से देखता है और क्या वो कार्रवाई करेगा इस नोटिस को मद्देनजर रखते हुए?
अंशुमन, आपको पता है कि जो उनकी हाफिज सईद की जो जमात है, जो उनकी पार्टी है, वो बैंड है पाकिस्तान में ऑलरेडी। उन्हें कोर्ट ने जून में ही, जून के महीने में उन्हें रिलीज़ किया था। इसका मतलब है कि उनके खिलाफ एक एक्शन हुआ था, उसके बाद कोर्ट ने उनको रिलीज़ कर दिया। पाकिस्तान की जो ऑफिशियल इस पर रिस्पॉन्स है, इंटरपोल वाला जो इशू है उस पर यह कि अगर इस किस्म के कोई सबूत हैं, ज़ाहिर इंटरपोल को भी प्रूफ्स प्रेजेंट किए गए होंगे, तो पाकिस्तान का ये कहना है कि उसे वो सबूत मुहैया किए जाएँ। इस वक्त हाफिज़ सईद पाकिस्तान में रह रहे हैं, ज़ाहिर है पाकिस्तान में मौजूद हैं, लेकिन पाकिस्तान का एक्शन क्या होगा ये पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर का कहना है, जो एडवाइज़र हैं प्राइम मिनिस्टर के रहमान मलिक के, वो प्रूफ देखने के बाद डिसीजन लेंगे।
और अमेरिका भी इस पूरे मामले में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है, तो अमेरिका अब मतलब किस तरह से इस नोटिस को परसीव किया जाएगा यहाँ अमेरिका में? क्या एक आगे कार्रवाई के लिए कुछ अमेरिकी सलाह होने की संभावना है या कैसे देखते हैं आप?
अमेरिका के केस में अगर हम देखें तो अमेरिका बहुत कम ऐसा हम देखते हैं रिसेंट हिस्ट्री में 9/11 के बाद से खासकर कि अमेरिका ने इंटरपोल पर रिलाई किया हो या इस किस्म की कोई चीज़ हुई हो, कोई कार्रवाई में गए हो। इंडिया पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में अमेरिका की यही ख्वाहिश होगी कि दोनों मिलकर इस चीज़ से काम करें। ज़ाहिर है एंड रिजल्ट अमेरिका यही चाहता है कि ऐसे एलिमेंट्स जो टेररिज्म फैलाने में इन्वॉल्व हैं उन्हें अरेस्ट किया जाए, उन्हें जस्टिस तक पहुंचाया जाए। लेकिन पाकिस्तान इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में अमेरिका यही चाहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा कोऑपरेशन दोनों मुल्कों का हो, क्योंकि फिर ये बात आगे पॉलिटिकल जो चीज़ें हैं उन पर भी जाती है। टेररिज्म का कोऑपरेशन आगे जो डिप्लोमेसी है और पॉलिटिक्स है उसके कोऑपरेशन में कन्वर्ट हो सकता है।
तो फिर यहाँ आप अमेरिका में हैं, आप अमेरिकी राजनीति को भी देख रहे हैं और पाकिस्तान इंडिया के बारे में जो डेवलपमेंट्स हैं उनको, तो आप एक नेक्स्ट एक तीन महीने में क्या इस बारे में डेवलपमेंट्स देखते हैं?
डिपेंड करता है पाकिस्तान और इंडिया के कोऑपरेशन पर, क्योंकि इंटरपोल तक चले जाना is not the end result.
पाकिस्तान इस पर अब किस तरह से जिस तरह पाकिस्तान ने कहा है कि भाई हमें सबूत दिए जाएं, अब इंडिया का अगला स्टेप क्या होगा उस पर फिर पाकिस्तान का अगला स्टेप डिपेंड करेगा कि दोनों मुल्क आपस में मिलकर किस हद तक, अगर ऐसे कोई एलिमेंट्स हैं जिनके खिलाफ सॉलिड प्रूफ्स हैं उन्हें अरेस्ट होना चाहिए और पाकिस्तान की इस बारे में कमिटमेंट कमिटमेंट है, पाकिस्तान कहता है कि उन्हें बिल्कुल अरेस्ट होना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मेरी इस पूरी बातचीत को देखने के लिए हमारी वेबसाइट पर जाइए। पता है www.voasamachar.com। Afghanistan में दूसरे चरण में घोषित परिणामों में राष्ट्रपति करजाई की बढ़त मजबूत होती दिख रही है। वहीं इस पूरी प्रक्रिया में गड़बड़ी के आरोप भी तेज हो रहे हैं। इस बारे में अमेरिका की भूमिका पर अब सबकी नजर लगी हुई है।
हालांकि अफगानिस्तान चुनाव की आंशिक मतगणना में राष्ट्रपति कारज़ाई आगे हैं, लेकिन उनके प्रतिद्वंदी अब्दुल्ला अब्दुल्ला भी थोड़े अंतर से ही उनके पीछे हैं। जानकारों का कहना है कि अभी जितने मतों की गिनती हुई है वो बहुत छोटा हिस्सा है और तस्वीर साफ होने में थोड़ा समय लगेगा। जिस भी उम्मीदवार के हिस्से में 50 प्रतिशत से ज्यादा मत पड़ते हैं वो चुनाव जीत जाएगा, वरना दोबारा चुनाव कराने होंगे। अफगानिस्तान पाकिस्तान नीति पर ओबामा प्रशासन के सलाहकार ब्रूस रिडल का कहना है कि अगर चुनाव दोबारा होते भी हैं तो वो भी एक तरह से अफगानिस्तान के लिए अच्छा साबित होगा।
If there is a second round,
अगर दोबारा चुनाव होते हैं तो उससे एकदम से अफगानिस्तान के लोगों का लोकतंत्र पर विश्वास बढ़ेगा। दूसरे दौर में जब दो लोगों के बीच आम जनता को चुनना होगा तो अफगानियों के बीच विश्वास बढ़ेगा कि मतदान से सच में फर्क पड़ता है।
Vidushi Sinha, Voice of America.
अमेरिकी संसद के शेर कहलाने वाले अमेरिकी सीनेटर और पूर्व राष्ट्रपति जॉन केनेडी के भाई टेड केनेडी का निधन हो गया है। वे 77 वर्ष के थे। उनके निधन पर राष्ट्रपति ओबामा ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की।
अमेरिका में कैपिटल हिल और व्हाइट हाउस के सामने एडवर्ड केनेडी की याद में ध्वज झुके हुए हैं। एडवर्ड केनेडी पिछले पंद्रह महीनों से कैंसर से लड़ रहे थे। केनेडी की मौत का शोक अमेरिका के साथ दुनिया भर के लोग मना रहे हैं। लगभग 50 साल तक सेनेटर रह चुके टेड केनेडी ने राष्ट्रपति बराक ओबामा के चुनाव प्रचार को पूरा समर्थन दिया। उसी टेड केनेडी को श्रद्धांजलि देते हुए ओबामा ने उन्हें एक असामान्य व्यक्ति बताया।
His ideas and ideals are stamped on scores of laws and reflected in millions of lives.
उनके विचारों और आदर्शों की मुहर अमेरिका के कानूनों और लाखों जिंदगियों में देखी जा सकती है। इसका प्रतिबिंब देखने को मिलता है वृद्ध नागरिकों की नई गरिमा में, नए अवसर पाने वाले परिवारों में, शिक्षा का महत्व समझने वाले बच्चों में, उन सभी में जिसमें मैं शामिल हूँ, जो अमेरिका में अपना सपना साकार करना चाहते हैं, एक ऐसे America में जिसमें समानता और न्याय है।
Seniors who know dignity, families that know opportunity, children who know education's promise, and all pursue their dream in America that is more equal and more just.
Edward Kennedy चार केनेडी भाइयों में से सबसे छोटे थे। उनके बड़े भाई पूर्व राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी थे। केनेडी परिवार को कई हादसे झेलने पड़े, लेकिन टेड केनेडी ने हर बार परिवार को संभाला। राजनीति के अखाड़े में डेमोक्रेटिक पार्टी के सदस्य होने के बावजूद रिपब्लिकन पार्टी के सांसद उनका आदर करते थे। केनेडी ने राजनीति का इस्तेमाल लोगों के भलाई के लिए किया। स्वास्थ्य सुधार उनके दिल के बहुत करीब था और आखिरी वक्त तक अमेरिका को स्वास्थ्य बीमा दिलवाने के लिए वे लड़ते रहे। राष्ट्रपति ओबामा जिस स्वास्थ्य सुधार की कोशिश कर रहे हैं, जानकार कहते हैं कि ये एडवर्ड केनेडी की विरासत मानी जा सकती है। Shonali Sen, Voice of America.
अमेरिका LIVE आप हमारी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। पता है www.voasamachar.com। अमेरिका LIVE के बारे में आपके कोई भी सुझाव हो तो हमें लिख भेजिए। पता है America live at V O A news dot com. लेकिन अभी इतना ही, कल आपसे फिर मिलेंगे। नमस्कार।